I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम स्टोरी पढ़ेंगे जिसका नाम है ट्रू लव, सच्चा प्यार। ठीक है, आज हम रीडिंग करने वाले हैं, ट्रांसलेट भी करेंगे, काफी सारे हार्ड वर्ड, Grammar और स्ट्रक्चर आपको सिखाऊंगा। ठीक है, एक एक वर्ड का मीनिंग, उसका पार्ट ऑफ स्पीच भी आपको बताऊंगा, वो नाउन है या प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, क्या है, उसका क्या मीनिंग निकलता है और सेंटेंस में किस किस तरह से उसका यूज करना है। Everything will be discussed in this particular video lecture. Okay, तो पूरा वीडियो शुरू से लेके आखिरी तक आपको देखना है ताकि इसका पूरा फायदा आप ले सकें। तो स्टार्ट करते हैं इस स्लाइड से। देखो क्या हुआ, देयर लिव्ड, बहुत ही प्यारी कहानी है, ट्रू लव, सच्चा प्यार। देयर लिव्ड मतलब रहता था। कौन रहता था? अ किंग, एक राजा, एक राजा रहता था, एंड अ क्वीन, और एक रानी, है ना। हमारा सब्जेक्ट क्या है? A king and a queen. तो एक राजा और एक रानी रहते थे। देखो, एक राजा और एक रानी रहते थे। हु वांटेड, हु मेरा कंजंक्शन है, जो चाहते थे, है ना। हु वांटेड, जो चाहते थे, क्या चाहते थे? अ बेबी, एक बच्चा, जो एक बच्चा चाहते थे, उनकी कोई संतान नहीं थी। दे प्रेड, उन्होंने प्रार्थना की। दे क्यों बोला? क्योंकि दो लोग हैं, a king and a queen, दो लोग की बात है, इसलिए दे बोला है ना। दे प्रेड, प्रे की पास्ट फॉर्म है प्रेड, पास्ट इंडेफिनिट tense. उन्होंने प्रार्थना की, है ना। कैसे प्रार्थना की भाई? हार्ड, मतलब बड़ी मेहनत से, बड़ी कड़ाई से। ये तो एडवर्ब है। कैसे प्रार्थना की? हार्ड, ठीक है। जैसे मैं देखो, आप ये मत बोलना सर ये एडवर्ब है तो हार्डली क्यों नहीं लिखा हुआ है। देखो हार्डली अलग एडवर्ब होता है। ये हार्ड का मतलब होता है मेहनत से, बड़ी कड़ाई से, और हार्डली का मतलब क्या होता है पता है? H A R D L Y, hardly का मतलब होता है ना के बराबर। जैसे वो ना के बराबर स्कूल जाता है, मतलब बहुत कम स्कूल जाता है, तो मैं कैसे बोलूंगा? He hardly, he hardly goes to school, मतलब वो ना के बराबर स्कूल जाता है, बहुत ज्यादा एब्सेंट करता है, ठीक है। और हार्ड क्या है? ये एडवर्ब है, इसका मतलब होता है कड़ाई से या मेहनत से। जैसे he worked hard, he worked hard, उसने काम किया। हार्ड मतलब बड़ी मेहनत से, कड़ाई से, मतलब उसने कड़ी मेहनत की। तो हार्ड और हार्डली में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। ओके, समझ गए। हार्डली का मतलब ना के बराबर और हार्ड का मतलब मेहनत से या कड़ाई से, ठीक है। तो दे प्रेड हार्ड, उन्होंने प्रार्थना की बड़ी मेहनत से, बड़ी कड़ाई से, बड़े संघर्ष के साथ, पूरी मेहनत से। एंड और गॉड, और देवता ने फाइनली अंततः क्या किया? रिवॉर्डेड। रिवॉर्डेड का मतलब होता है पुरस्कृत किया। देखो रिवॉर्ड, देखो दो मीनिंग है, R E W A R D, reward का मतलब होता है इनाम या फिर पुरस्कार, या जब ये नाउन है, और जब ये वर्ब है तो इसका मतलब क्या होता है? पुरस्कार देना या इनाम देना, पुरस्कृत करना किसी को, ठीक है ना। ये मीनिंग होता है शुद्ध Hindi में।
तो फाइनली क्या हुआ, अंततः गॉड ने, भगवान ने अंततः रिवॉर्डेड देम, मतलब पुरस्कृत किया, देम यानी उन्हें, दो लोग हैं राजा और रानी इसलिए उन्हें, और किस चीज किससे पुरस्कृत किया, किस चीज का, का पुरस्कार दिया, तो विद लगा के लिखना। देखो विद यानी से, किस चीज से पुरस्कृत किया, विद अ बेबी बॉय, मतलब एक पुत्र से पुरस्कृत किया उन्हें, एक पुत्र के रूप में उन्हें क्या किया, रिवॉर्ड दिया, इनाम दिया उनकी प्रार्थना का, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश या बदकिस्मती से क्या हुआ, द बेबी, वो बच्चा, वॉज बॉर्न मतलब वो जन्मा था, विद मतलब के साथ, किस, किस चीज के साथ जन्मा था वो, the head of a donkey, मतलब दी हेड मतलब सिर, ऑफ यानी का किसका, अ डंकी एक गधे, एक गधे के सिर के साथ जन्मा था, मतलब बड़ा अजीब सा बच्चा था, उसका सिर कैसका था, गधे का सिर लगा हुआ था, ठीक है। देखो अब यहाँ पर देखो वॉज के बाद ये बॉर्न जो लगा हुआ है ना, ये बियर की थर्ड फॉर्म है, बियर, बियर बॉर्न बॉर्न, ठीक है। तो जब भी किसी का जन्म होता है ना तो हम बियर की थर्ड फॉर्म का ही इस्तेमाल करते हैं, पैसिव वॉइस में ही इसका इस्तेमाल होता है, है ना। जैसे मैं बोलूं मेरा जन्म सन 2000 में हुआ था, मुझे बोलना है तो मैं हुआ था का मतलब मुझे जन्म दिया गया था, ये सेंस है ना, इसलिए पैसिव वॉइस में ही लिखा जाता है इसको। I was born in 2000, I was born in 2000, मेरा जन्म दो, सन 2000 में हुआ था, मतलब मुझे जन्म दिया गया था, पैसिव वॉइस। देखो द बेबी, द बेबी क्यों बोल-, बोला है, क्योंकि हमें पता है कि इस बेबी की बात हो रही, पहले जिक्र हो चुका है, है ना। बेबी बॉय, अ पहले अ बेबी बॉय लिखा था, अ लिखा था बेबी के पहले, अब यहाँ पर द बोला है क्योंकि जिक्र हो चुका है। तो द बेबी वॉज बॉर्न, उस बच्चे को जन्म दिया गया था, उसका जन्म, वो जन्मा था with the head of a donkey, एक गधे के सर के साथ, ठीक है। येट फिर भी, ही वॉज वेल लव्ड, उसके बावजूद भी या फिर भी, येट मतलब है ना, ही वॉज लव्ड मतलब उसे प्यार किया जाता था। कैसे, तो बीच में देखो वेल लिखा है, वेल लव्ड मतलब अच्छी तरह से उसे प्यार किया जाता था, अच्छी तरह से उसे प्यार लाड़ दुलार किया जाता था। Because of his sweet nature, आगे नेचर लिखा हुआ है, देखो नेचर है ना। अब ये बिकॉज ऑफ क्या है सर, बिकॉज जब अकेला होता है ना तो एक कंजंक्शन होता है, दो सेंटेंस को जोड़ता है, और बिकॉज के साथ ये ऑफ जुड़ गया तो ये एक प्रेपोजिशन है। हाँ, इसका मतलब होता है के कारण, है ना। जैसे मैं बोलूं मैं ये मैच तुम्हारी वजह से हार गया, तुम्हारे कारण हार गया, तो मैं कैसे बोलूंगा, I lost this match because of you, मतलब तुम्हारी वजह से। तो बिकॉज ऑफ के बाद आप ऑब्जेक्ट लिखते हैं, किस के कारण या की वजह से, है ना। तो येट फिर भी ही वॉज वेल लव्ड, उससे अच्छी तरह प्यार किया जाता था, बिकॉज ऑफ के कारण, किस कारण, because of his sweet nature, उसके प्यारे व्यवहार के कारण की वजह से उसे बहुत ज्यादा प्यार, अच्छे से दुलार किया जाता था, प्यार किया जाता था। वन डे, एक दिन क्या हुआ, द यंग प्रिंस, उस या द यंग मतलब वो युवा, प्रिंस मतलब राजकुमार, द यंग क्यों बोला, क्योंकि हमें पता है किस प्रिंस की बात की जा रही है, ये द किसके लिए लगा है, इस प्रिंस के लिए ही तो लगा है। एक दिन द यंग प्रिंस, वो युवा राजकुमार, वेंट गया, गोया ने जाना पास्ट फॉर्म में, वेंट गया, कहाँ गया, टू लगा के लिखते कहीं भी जाते हैं तो, टू द फॉरेस्ट मतलब जंगल गया, एंड सॉ और देखा, एंड सॉ और देखा, सी यानी देखना, पास्ट फॉर्म है सॉ और देखा, हिज रिफ्लेक्शन मतलब अपना प्रतिबिंब देखा, है ना, अपनी इमेज को देखा, कहां पर, इन अ लेक, एक झील में। इन मतलब में किसमें, अ लेक, एक झील में अपना चित्र देखा, रिफ्लेक्शन देखा, अपनी प्रतिबिंब देखा, जैसे आईने में हम देखते हैं, उसको देखा उसने जंगल में। तब क्या हुआ, ही वॉज, वह था, क्या था, वेरी सैड। उसको पहली बार पता चला कि मेरा सर गधे का है, है ना। ही वॉज वेरी सैड, वो बहुत दुखी था। And without telling anyone, without मतलब के बिना, टेलिंग मतलब कहना, मतलब कहे बिना, किसी से कुछ कहे बिना, एनीवन मतलब किसी से, किसी से कुछ कहे बिना, लेफ्ट द किंगडम, उसने छोड़ दिया। लीव की पास्ट फॉर्म है, leave, L E A V E, leave यानी छोड़ना, पास्ट फॉर्म है लेफ्ट, उसने छोड़ दिया, द किंगडम मतलब राज। देखो ही वॉज वेरी सैड, वो बहुत दुखी था, एंड विदाउट टेलिंग एनीवन, और बिना बताए किसी को भी, लेफ्ट द किंगडम, उसने छोड़ दिया साम्राज्य को, राज्य को। ही ट्रैवल्ड द वर्ल्ड, उसने यात्रा की, ट्रैवल मतलब यात्रा करना, ट्रैवल्ड, उसने यात्रा की, द वर्ल्ड मतलब दुनिया भर की यात्रा की, इधर उधर घूमा, एंड रीच्ड, और पहुंचा, कहां पहुंचा, रीच की past form, reached a distant kingdom. जब भी आप रीच के साथ कहीं आप पहुंचते हैं ना, तो डायरेक्ट लिखना है कहां पहुंचे, रीच के साथ टू वगैरह कुछ नहीं लगाना है। And reached a distant kingdom, और एक दूरस्थ राज्य में, दूर के, बहुत ज्यादा दूर के राज्य में पहुंच गया। Seeing his pleasing manners, seeing मतलब देखकर, हिज यानी उसके, प्लीजिंग मतलब मनभावन या बड़े अच्छे, मैनर्स मतलब आचरण, उसके बहुत अच्छे आचरण को देखकर the king of that land, जो राजा थे, ऑफ मतलब के कहा के, दैट लैंड मतलब उस भूमि के, जो नए राज्य में डिस्टेंस किंगडम में चले गए थे दूर के, तो वहां के जो राजा थे ना, उसके अच्छे व्यवहार को देखकर मेड, उस राजा ने बना दिया, मेक यानी बनाना, पास्ट फॉर्म में मेड बनाया, हिम यानी उसे क्या बना दिया, हिज कोर्टियर, अपना दरबारी बना लिया। अपना क्या बना दिया, दरबार में एक दरबारी का पद दे दिया, दरबारी बना लिया। ठीक है, फिर क्या हुआ भाई, एवरीवन मतलब हर कोई, इवन द प्रिंसेस, यहां तक कि राजकुमारी तक, इवन मतलब तक, इवन द प्रिंसेस मतलब राजकुमारी तक, कहा की प्रिंसेस ऑफ मतलब कि दिस किंगडम, इस राज्य की, इस एवरी मतलब हर कोई, यहां तक कि इस राज्य की राजकुमारी तक क्या करती थी, लव्ड हिम, पसंद करती थी उसे, हिम यानी उसे, बहुत पसंद करती थी। She wanted to marry him, she वह वांटेड चाहती थी, क्या, टू मैरी शादी करना चाहती थी, किससे, हिम यानी उससे। जब भी आप मैरी के साथ डायरेक्ट लिखना किससे शादी करने की बात हो रही है, ठीक है ना। She wanted to marry him, वो उससे शादी करना चाहती थी। द किंग अग्रीड, राजा मान गया क्योंकि उसका व्यवहार बहुत ही अच्छा था, ठीक है, हालांकि उसका सर गधे वाला था लेकिन उसका व्यवहार बहुत ही अच्छा था।
द किंग अग्रीड, वो राजा मान गए, एंड सेलिब्रेटेड देयर वेडिंग, और उन्होंने सेलिब्रेट किया, मनाया, पास्ट फॉर्म है, क्या मनाया, देयर वेडिंग, उनकी शादी। कैसे मनाई, विद ग्रेट फैनफेयर। फैनफेयर मतलब धूमधाम से, ग्रेट फैनफेयर मतलब खूब धूमधाम के साथ, बहुत ही धूमधाम से बड़े अच्छे से उन्होंने क्या की, उनकी शादी को सेलिब्रेट किया, वेडिंग को मनाया। एट नाइट, रात को, व्हेन, जब, the princess kissed the donkey's head, रात को जब द प्रिंसेस मतलब उस राजकुमारी ने किस किया, है ना, किस्ड की पास्ट फॉर्म है किस्ड, किसको किस किया, द डंकीज हेड, उस गधे के सर को, है ना, उस जो, अ, प्रिंसेस मतलब राजकुमारी ने जो व्यक्ति था गधे के सर वाला, उसके हेड को, उसके सर को जब किस किया तो क्या हुआ पता है, it fell off from the princess body. It fell off, वो जो सर था ना वो गधे वाला, it fell off, fall off की पास्ट फॉर्म है फेल ऑफ, मतलब गिर के अलग हो गया, वो अलग हो गया। फ्रॉम मतलब से किससे, द प्रिंसेस बॉडी, प्रिंसेस मतलब राजकुमार के बॉडी यानी शरीर से वो जो गधे वाला सर था वो अलग हो गया और अच्छा सर आ गया उसमें, है ना। और इस तरह से क्या हुआ, the true love of the princess, जो सच्चा प्यार था, ऑफ मतलब का किसका, द प्रिंसेस, उस राजकुमारी का जो सच्चा प्यार था ना, उसने क्या किया, हैड ब्रोकन, उसने तोड़ दिया था। हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है, पास्ट परफेक्ट tense है, कुछ हो गया था, हो चुका था, है ना। हैड ब्रोकन, उसने तोड़ दिया था राजकुमारी के सच्चे प्यार ने, किसको, अ लॉन्ग स्पेल, एक लंबे श्राप को, एक श्राप के साथ वो पैदा हुआ तो उस लंबे से श्राप को तोड़ दिया था सच्चे प्यार ने। एंड अ हैंडसम प्रिंस, और एक खूबसूरत राजकुमार, स्टूड मतलब मौजूद था या खड़ा था, इन फ्रंट ऑफ मतलब के सामने, किसके सामने, in front of the princess, राजकुमारी के सामने। And a handsome prince stood in front of the princess, और एक खूबसूरत सा राजकुमार, राजकुमार क्या था, खड़ा था, किसके सामने, प्रिंसेस के सामने, राजकुमारी के सामने। दे वर, वे थे, क्योंकि दो लोग हैं इसलिए दे, दे वर वेरी हैप्पी, बहुत खुश थे। एंड लिव्ड, और जिए, कैसे जिए, ब्लिसफुल एवर आफ्टर, कैसे जिए उन्होंने, बड़े आनंद से, ब्लिसफुली, हाँ ब्लिसफुली मतलब बड़े आनंद के साथ एडवर्ब है, एवर आफ्टर मतलब उसके बाद से, उस घटना के बाद से बहुत ही सुख से बड़े आनंद के साथ उन्होंने अपना जीवन जिया। कैसी लगी स्टोरी आपको, इसी तरह से रीड करना है, ठीक है। जितना ज़्यादा आप रीड करते हैं उतना आपकी इंग्लिश अच्छी होती है, आपकी थिंकिंग अच्छी होती है, ओवरऑल डेवलपमेंट होता है आपकी पर्सनालिटी, पर्सनालिटी का। इसलिए the more you read the more you learn. Okay, thank you very much my dear student. अगर वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ आप इन्हें शेयर जरूर करना। Thank you very much.